गुड इवनिंग टू ऑल, सभी को नमस्कार, प्रणाम। Paediatric nursing GNM second year model paper number three, previous one और टू मॉडल पेपर के बारे में बात कर लिया था। जितने भी मॉडल पेपर रहेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम के अंदर देखने को मिलता है क्वेश्चन। अब देखिएगा मॉडल पेपर में एग्जाम के अकॉर्डिंग अपन बात करेंगे। मॉडल पेपर 75 मार्क्स का आता है, जिसके अंदर long question, short question, match the following, fill in the blanks, true false, abbreviation से रिलेटेड क्वेश्चन रहते हैं। तो आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मॉडल पेपर है जो प्रीवियस ईयर के अंदर आया हुआ भी है और कई ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको यहाँ पे लिया गया है। तो देखिएगा, सबसे पहले बात करते हैं चूज एनी थ्री क्वेश्चन, है ना। इसमें लिखा हुआ किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर देना है। जो पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट लिखा हुआ है, इसके अंदर तीन क्वेश्चन होंगे, नहीं तीन से ज्यादा होंगे, जिसमें से तीन क्वेश्चन का क्या देना है, आंसर देना है। सबसे पहले question number one, question number one के अंदर लिखा हुआ है डिफाइन द पीडियाट्रिक्स, पीडियाट्रिक की परिभाषा लिखनी है। राइट्स ऑफ द चाइल्ड, बाल अधिकार क्या क्या है उसको लिखना है, और पीडियाट्रिक नर्स की भूमिका क्या क्या होती है उसको लिखना है। ठीक है, तो ये इस प्रकार से जो क्वेश्चन है वो लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर रहेगा। दूसरा क्वेश्चन बात करें, question number second, what is the jaundice, list the type of clinical feature of the jaundice, explain the management, explain the management of child with neonatal jaundice. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप पीडियाट्रिक नर्सिंग के बारे में एग्जाम देने जा रहे हैं तो ऐसी कंडीशन के अंदर जॉन्डिस को अच्छी तरीके से याद करके जाएं। जॉन्डिस का डेफिनेशन, क्लिनिकल फीचर कैसे होता है, उसका पैथोफिजियोलॉजी कैसे होती है, उसका मैनेजमेंट कैसे करते हैं, कौन-कौन से सिम्टम देखने को मिलता है, ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसके अंदर what is exclusive breast feeding, write the advantage of breast feeding, explain the feeding problem of infant. ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये भी पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, इसको भी अच्छी तरीके से देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, फोर के अंदर लिखा हुआ है डिफाइन प्रीमेच्योरिटी, प्रीमेच्योरिटी क्या है, what are the sign and symptom of prematurity, prematurity के क्या साइन सिम्टम देखने को मिलता है, explain the nursing care of pre, pre term baby, pre term baby को नर्सिंग केयर प्लान लिखना है। तो इस प्रकार से ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो इसके अंदर फर्स्ट के अंदर चार क्वेश्चन थे, जिसके अंदर तीन क्वेश्चन का आंसर देना है। उसके बाद में नेक्स्ट <coughs> नेक्स्ट एग्जाम पैटर्न है write short notes on any three, तीन पेज शॉर्ट नोट्स लिखना है, समरी लिखना है, जो पांच पांच नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। Cephalo haematoma, kangaroo mother care, under five clinic और डाउन सिंड्रोम। इसके अंदर ये जो कंगारू मदर केयर और अंडर फाइव क्लिनिक है, ये तो आपको रट के जाना है, ये आपको रट के जाना है, क्योंकि एग्जाम के अंदर हर एग्जाम के अंदर देखने को मिलता है। तो ये पांच पांच नंबर के क्वेश्चन होंगे। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट एग्जाम पैटर्न है चूज करेक्ट आंसर, है ना। इसके अंदर चूज करेक्ट आंसर, सही आंसर देना है। इसका मतलब है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से ये रिलेटेड है। सबसे पहले देखिएगा इसमें लिखा हुआ है the structural malformation of the heart या greater vessels present in the birth. Birth के टाइम में मालफॉर्मेशन देखने को मिलता है हार्ट से रिलेटेड। तो इस प्रकार से हार्ट से रिलेटेड ये माल प्रेजेंटेशन है तो कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज कंडीशन होगी, congenital, congenital heart disease CSD, ठीक है। तो इसका बच्चों D E J correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं involuntary passage of urine at night time, है ना, रात को सोते टाइम में यूरिन पास हो जाता है छोटे बच्चों के अंदर, उस कंडीशन को बोलते हैं एन्यूरेसिस। क्या बोलते हैं? एन्यूरेसिस कंडीशन कहते हैं। B E J correct answer. इस प्रकार से multiple choice question, fill in the blanks, true false, match the following, सारे सारे ये ऐप के अंदर ऐड है, वहां से भी आप पढ़ सकते हैं, एप्लीकेशन से पढ़ सकते हैं। KP online, KP nursing app, KP nursing app play store में जाकर के इसको क्या करना है, डाउनलोड करना है, वहां से आपको सारे सारे पैटर्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं ओलिगोयूरिया, इसमें इसका राइट क्या हुआ, एन्यूरेसिस हो गया। एन्यूरेसिस का मतलब है involuntary passage of urine at night time, है ना, नाइट टाइम के अंदर यूरिन पास आउट हो जाता है, कंट्रोल नहीं हो पाता है, जिसको एन्यूरेसिस कंडीशन कहलाता है, ठीक है ना। बेड वेटिंग, उसके बाद में ओलिगोयूरिया, इसका मतलब है यूरिन आउटपुट प्रोडक्शन मोर, अ, एक दिन के अंदर बिलो the 400 M L. Ticks एक इनवॉलंटरी मसल्स कॉन्ट्रेक्शन देखने को मिलता है, और कॉलिक, कॉलिक, कॉलिक पेन, तो इस प्रकार से इसको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं question number 3, average head circumference of the neonate at birth. Birth के टाइम में हेड सरकमफेरेंस कितना होता है? आपने देखा होगा कि हेड सरकमफेरेंस और चेस्ट सरकमफेरेंस जो एट बर्थ के टाइम में चेस्ट सरकमफेरेंस होता है 30 से लेकर के 33 और हेड सरकमफेरेंस होता है 33 से लेकर के 35, ठीक है। इस प्रकार से ये नॉर्मल रेंज होती है at the birth of the baby, है ना, हेड सरकमफेरेंस और चेस्ट सरकमफेरेंस। इसके अंदर बर्थ के टाइम में है तो इस कंडीशन में इसका राइट क्या होगा, B is a correct answer रहेगा। ये बी भी देख एग्जैक्ट नहीं है, ये रेंज दिया हुआ है तो 34 होता था या 33 होता तो सही होता, परंतु इसके अंदर मिलान नहीं खा रहा है, तो नियरेस्ट रेंज को लिया गया है, नियरेस्ट रेंज को लिया गया है, ठीक है, तो इसका आंसर ये हो गया। अब बच्चों हेड सरकमफेरेंस मतलब इस हेड का सरकमफेरेंस कितना है, चेस्ट का सरकमफेरेंस कितना है, ये सेंटीमीटर के अंदर है, ठीक है, ये बच्चों के अंदर जन्म के टाइम में इतना देखने को मिलता है। अब इसको याद कैसे रखना है, हेड ऊपर है तो इसका मतलब है कि रेंज क्या होगा, ऊपर होगा, 33 से 35 सेंटीमीटर होगा, है ना। उसके बाद में चेस्ट नीचे है तो उसकी रेंज क्या होगी, कम होगी। तो ये दोनों याद रखना है। कई बार एग्जाम के अंदर ये आता है कि हेड सरकमफेरेंस कितना होता है, चेस्ट सरकमफेरेंस कितना होता है, या हेड सरकमफेरेंस चेस्ट सरकमफेरेंस से कम कितना होता है या ज्यादा कितना होता है, इस प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, a collection of blood in between the periosteum and skull. Skull और पेरियोस्टियम के बीच में क्या हो रहा है, ब्लड का कलेक्शन हो रहा है, जिसको बोलते हैं सेपेलोहेमेटोमा। क्या बोलते हैं, cephalohematoma. B is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं सेपेलोहेमेटोमा, उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं, देखिएगा an inherited inherited bleeding disorder due to deficiency of plasma coagulation factor is called, ठीक है ना। इसके अंदर है अनुवांशिक ब्लड स्रावी विकार, जिसको बोलते हैं हीमोफीलिया, ठीक है ना, क्या बोलते हैं, हीमोफीलिया। अब ये क्या है, अनुवांशिक प्रक्रिया होती है जिसके अंदर जो कोगुलेंट फैक्टर होता है 8 नंबर का होता है, उसकी डेफिशिएंसी हो जाती है, तो इसके अंदर C is a correct answer रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट एग्जाम पैटर्न है फिल इन द ब्लैंक्स, है ना, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। इसके अंदर है facial palsy is also known as Bell's palsy, है ना। A palsy is related to paralysis, palsy is related to paralysis, paralysis होता है और उसको बोलते हैं फेशियल पाल्सी होता है, जिसमें 7 नंबर की जो नर्व होती है, क्रेनियल नर्व होती है, उसके अंदर क्या हो जाती है, डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, फेशियल का, फेस का पैरालिसिस हो जाता है। और फेशियल पैरालिसिस का दूसरा नाम है बेल्स पाल्सी, बेल्स पाल्सी।
ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं, a deficiency of the folic acid and vitamin B twelve. Folic acid and vitamin B twelve की कमी है, जिसको बोलते हैं एक एनीमिया होता है, mega, mega, megaloblastic anaemia. Megaloblastic anaemia जिसके अंदर folic acid and vitamin B twelve की डेफिशिएंसी होती है, जिसको मेगालोब्लास्टिक एनीमिया कहलाता है। परंतु मैंने एक ट्रिक बताया था बच्चों कि B P, P B twelve है ना, यह है pernicious anaemia vitamin B twelve की कमी से होता है। यदि क्वेश्चन आता है folic acid and vitamin B twelve की डेफिशिएंसी से होने वाला एनीमिया मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। यदि मैं कहूं कि विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से आता है तो आपको लिखना है पर्नियस एनीमिया। यदि मैं कहूं कि फॉलिक एसिड एंड आयरन की डेफिशिएंसी से होने वाला एनीमिया है तो भी क्या है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया है। ठीक है, तो इस प्रकार से पर्नियस एनीमिया कब होगा, जब विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो। परंतु यहां पे लिखा हुआ है फॉलिक एसिड भी साथ में है, तो इसलिए megaloblastic anaemia is a correct answer रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं pleura, a collection of fluid in the pleural cavity. Pleural cavity के अंदर फ्लूइड का फॉर्मेशन हो गया है, जिसको बोलते हैं प्लूरल इफ्यूजन। क्या बोलते हैं? प्लूरल इफ्यूजन के नाम से जाना जाता है। Pleural, pleural effusion, pleural effusion. और पस का फॉर्मेशन होता है प्लूरल कैविटी के अंदर। यदि मैं कहूं कि pus collection in the pleural cavity is known as empyema, है ना, पस का कलेक्शन हो रहा है, एम्पाइमा कंडीशन होगा, और फ्लूइड का कलेक्शन हो रहा है तो उसको बोलते हैं प्लूरल इफ्यूजन। ठीक है, नवजात शिशु में हाइपोथर्मिया होता है जब तापमान सामान्य से सेल्सियस से फ़ारेनहाइट नीचे होता है। कितने से कितने? 36.5 डिग्री सेल्सियस, उसके बाद में या 97.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, ये ध्यान रखना है, ये रेंज इससे नीचे होता है तो क्या बोलते हैं, हाइपोथर्मिया कंडीशन कहलाती है। नेक्स्ट बात करते हैं, देखिएगा tuberculin skin test is done in, किसके अंदर किया जाता है? टीबी के अंदर किया जाता है। ट्यूबरक्यूलिन टेस्ट किया जाता है, स्किन टेस्ट किया जाता है, किसके अंदर किया जाता है? टीबी के अंदर किया जाता है। इस प्रकार से फिल इन the blank से रिलेटेड जो क्वेश्चन थे उसको अपन ने सॉल्व किए। अब नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट एंड लास्ट जो मैच the following से रिलेटेड क्वेश्चन है उसके बारे में बात करते हैं। देखिएगा क्या लिखा हुआ है, क्वाशियोरकोर। क्वाशियोरकोर जिसके अंदर प्रोटीन की कमी से होता है, तो इसके अंदर 5 is the correct answer रहेगा। बीसीजी वैक्सीन किसके अंदर देते हैं?
इंट्राडर्मल, बीसीजी कौन से रूट से देते हैं? इंट्राडर्मल रूट से देते हैं, तो ये इसका फोर राइट हो गया। साइनोसिस ऑक्सीजन की कमी से जिसमें हाइपोक्सिया कंडीशन होती है, इसका राइट हो गया, दो नंबर राइट हो गया। फोटोथेरेपी जॉन्डिस के अंदर दिया जाता है, एक राइट हो गया। डीपीटी इंट्रामस्कुलर देते हैं, इसका थ्री राइट हो गया। तो इस प्रकार से इसको मैच मिलाना है, है ना, इसको क्या करना है, मिलान करना है। तो इस प्रकार से जो Paediatric nursing है GNM 2nd year के लिए जो एग्जाम पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग आपको मैंने क्वेश्चन को सॉल्व करवाया। तो इस प्रकार से जितने भी मॉडल पेपर है उसको अभी सॉल्व करें, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको आप मिलान करें, उसको प्रैक्टिस करें, ताकि आगामी आने वाली एग्जाम के अंदर आपको बहुत बेनिफिट मिल सके। मैं आपको जितने भी सिलेबस सब्जेक्ट है उनके 10-10 मॉडल पेपर को सॉल्व कराऊंगा। इसके सारे सारे इनके जो एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड सारे क्वेश्चन हैं वो मेरे एप्लीकेशन के ऊपर आपको अपलोड किया हुआ है, वहां से आप पढ़ सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आज इतना ही, धन्यवाद।